नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका फिर्स ग्लाउड में तो दोस्तों केंद सरकार वित्र वर्स 2022-23 में रच्छा पर 5.25 लाग करोड उपे खर्च करेगी वहीं वित्र वर्स 2021-22 में रच्छा के लिए सरकार ने 4.78 लाग करोड उपे का बजट रखा था वहीं फाइनेंस मिनिस्टर निर्मला सीता रमन ने कल वित्र वर्स 2022-23 का आम बजट याने की बजट 2022 पेस किया और इस दोरान उन्होंने रच्छा चेतर के लिए कई एहम गोसडाय भी की और उन्होंने डिफेस सेक्टर में आयात घटाने और देश को आत्र निर्भर बनाने पर जोड़ दिया है और वित्यमंत्री ने कहा है कि डिफेस सेक्टर में सोधेओं विकास को बढ़ावा देने के लिए प्राइबेट सेक्टर, स्टार्टप कंपनिया और एकेडमिक जगत की भागिदारी काफी ज़्यादा बढ़ाई जाएगी दरसल दोस्तों चीन की हरकते और भारती सेना के आधुनी की करण को ध्यान में रखते हुए केंद्र सरकार ने रच्छा बजट में अच्छी खासी बढ़ोतरी की है और इस साल केंद्र ने रच्छा मंत्राले के लिए 5.25 लाग करोड रुपए का बजट रखा है और ये कुल बजट का 13.31% है इसमें पेंसन के लिए 1.29 लाग करोड रुपए की रकम भी सामिल है लेकिन बड़ी खोचड़ा ये है कि डिफेंस रिसर्च और डिवलप्मेंट में खर्च की जाने आली 25 फिसदी रकम, स्टार्ट अप, निजी उद्योगों और अकादमियों को भी दी जाएगी और मकसद ये है कि देश के लिए जरूरी रच्छा उपकरण का विकास और निर्माड देश में ही हो और मौझूदा वित्वर्स में कुल रच्छा बजट 4.78 लाग करोड रुपए है जिसमें करीब 1.16 लाग करोड रुपए पेंसन के लिए जाते हैं जबकि आधुनिकी करण के लिए 1.36 लाग करोड रुपए हैं और मंगलवार को जो रच्छा बजट पेश किया गया उसमें कुल रासी 5.25 लाग करोड रुपए है और इसमें से 1.52 लाग करोड रुपए की रकम आधुनिकी करण के लिए रखी गई है और इस 1.52 लाग करोड उपय की रकम से सेना के लिए हतियार और उपकरण खरीदे जाएंगे और इसमें से भी 68% रकम घरेलू खरीद पर खर्च होगी यानि कि स्वदेशी कंपनियों से ही हतियार खरीदे जाएंगे ताकि आत्म निर्भर भारत को जोर मिल सके और बुनियादी ढाचे को बढ़ाने के लिए भी बजट में 55.30 से ज़्यादा की बड़ोत्री की गई है और इंडियन कोस्ट गार्ड, बार्डर रोड आर्गनाइजेशन और डारेक्टर जनरल आप डिफेंस स्टेट के लिए 8,050 करोड उपय का बजट रखा गया है वहीं वित्र वर्ष 2021 और 2022 में 5,173 करोड रुपय का बजट था वहीं केंडर सरकार ने हथियारों की खरीद के लिए सबसे ज़्यादा रखम वायू सेना को दी है और वायू सेना को नए हथियार और उपकरण की खरीद के लिए 55,586.65 करोड रुपय दिये जाएंगे और नौ सेना को 47,590.99 करोड रुपय और सेना को 32,015.26 करोड रुपय दिये जाएंगे और इस रखम में तीनो सेनाय अपने लिए हथियार, फाइटर जेट और सम्मरीन हेलिकाप्टर और अन्य उपकरण खरीदेंगी और इसके अलावा 30 सुरच्छा मजबूत करने के लिए इंडियन कोस्ट गार्ड का बजट 60% से ज्यादा बढ़ा कर 4,246 करोड रुपय किया गया है और इस रखम से जहाजों और विबानों की खरीब की जाएगी साथ ही बुनियादी ढाचा भी बढ़ाया जाएगा पूरवी लद्दाक में चीन के साथ जारी तनाव के बीच भारत लगातार पुल और सड़क का निर्माड कर रहा है अब आप लोगों का क्या कहना है भारत के इस रच्छा बजट पर कमेंट में जरूर बता हैं लाइक सेर सब्सक्राइब करके घंटी वाले बटन को दबाना ना भूलें ताकि कोई भी वीडियो छूटे नहीं सब भी वीडियो आप तक पहुंचें धन्यवाद